Hello friends, welcome to Manashvi exam solution. Friends, आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो है फॉर्मेट ऑफ थीसिस। ये UGC NET के एग्ज़ाम में पेपर फर्स्ट की सेकंड यूनिट का टॉपिक है। थीसिस का फॉर्मेट जानने से पहले हम जानते हैं कि थीसिस किसे कहा जाता है। A thesis is a long piece of writing based on your own ideas and research that you do as part of a university degree, especially a higher degree such as a PhD. जब कोई स्टूडेंट पीएचडी की डिग्री लेना चाहता है तो उसको थीसिस लिखनी होती है, और जब कोई स्टूडेंट एमफिल या एमएड की डिग्री लिख लेता है तो उसके लिए उसको डेजर्टेशन लिखनी होती है। नेक्स्ट देखते हैं थीसिस लिखने का फॉर्मेट क्या होता है। तो इसमें सबसे पहले स्टूडेंट को टाइटल पेज बनाना होता है, जिसमें कि स्टूडेंट जो भी उसने टॉपिक चूज किया है उसका टाइटल लिखता है, वो कौन सी डिग्री के लिए ये बना रहा है उस डिग्री के बारे में लिखता है, सुपरवाइज़र का नेम, जो रिसर्चर है उसका नेम लिखता है, और साथ में वो कौन सी यूनिवर्सिटी से पीएचडी कर रहा है या जो कोई भी डिग्री वो लेना चाहता है उस यूनिवर्सिटी के बारे में लिखता है, उसका नाम मेंशन करता है, और वो कौन से ईयर में वो डिग्री ले रहा है उसके बारे में भी लिखा जाता है। नेक्स्ट सुपरवाइज़र सर्टिफिकेट होता है, जिसमें कि सुपरवाइज़र के सिग्नेचर होते हैं और सुपरवाइज़र के द्वारा ये मेंशन होता है कि ये जो भी टॉपिक मेंशन किया हुआ है इस टॉपिक पर इस स्टूडेंट ने मेरे अंडर जो ये रिसर्च वर्क है ये कंप्लीट किया है। नेक्स्ट पेज डेक्लारेशन का होता है, जिसमें कि स्टूडेंट के सिग्नेचर होते हैं और मेंशन किया हुआ होता है कि जो वर्क किया हुआ है ये स्टूडेंट का ओरिजिनल वर्क है। नेक्स्ट पेज एक्नॉलेजमेंट का होता है, जिसमें कि स्टूडेंट के द्वारा ये मेंशन किया जाता है कि जिस जिसने भी उसकी रिसर्च में हेल्प की है, जैसे कि उसके गाइड हो गए और साथ में जिसने भी हेल्प की है वो उन सबको आभार व्यक्त करता है। इसके बाद कंटेंट लिखा जाता है, जिसको कि कई पार्ट में डिवाइड करके लिखा जाता है। ये मैं आपको एक डेजर्टेशन में दिखा देती हूँ कि ये किस तरह से लिखा जाता है। कंटेंट को चैप्टर्स में डिवाइड करके लिखा जाता है। इसमें जो फर्स्ट चैप्टर होता है वो होता है इंट्रोडक्शन, जिसमें ये सबसे पहले जो भी रिसर्च की जा रही है उसके बारे में इंट्रोडक्शन दिया जाता है।
नीड ऑफ द स्टडी लिखी जाती है कि जो स्टडी की जा रही है इसका क्या आवश्यकता है इसको करने की। स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम लिखते हैं कि जो भी प्रॉब्लम सेलेक्ट की है उसको एक स्टेटमेंट के रूप में लिखा जाता है। Meaning of the operational terms लिखे जाते हैं। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द स्टडी लिखते हैं। इसके बाद जो भी स्टडी कर रहे हैं उसके क्या हाइपोथेसिस बनाए हैं वो लिखे जाते हैं। इसके बाद डिलिमिटेशन ऑफ द स्टडी लिखी जाती है और इसमें साथ में पेज नंबर भी मेंशन करने होते हैं। इसके बाद जो सेकंड चैप्टर है वो होता है रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर। इसमें सबसे पहले इंट्रोडक्शन लिखते हैं कि रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर किसे कहा जाता है। इस बाद importance of review of related literature कि ये क्यों किया जाता है, रिव्यू करने की क्या आवश्यकता है। इसके बाद जो नेक्स्ट लिखा जाता है कि जो भी स्टडी की है रिसर्चर ने अपने टॉपिक से रिलेटेड जितनी भी स्टडी की है उन सब के बारे में मेंशन किया जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर होता है चैप्टर थर्ड, वो प्लान एंड प्रोसीजर का होता है, जिसमें कि सबसे पहले रिसर्च मेथडोलॉजी के बारे में लिखा जाता है। उसके बाद सैंपल लिखा जाता है कि जो रिसर्चर है उसने क्या सैंपल सेलेक्ट किया है। इस बार डिजाइन ऑफ द स्टडी लिखा जाता है कि रिसर्चर ने स्टडी के लिए क्या डिजाइन बनाया है। नेक्स्ट टूल्स के बारे में मेंशन किया जाता है कि रिसर्चर डेटा कलेक्शन के लिए कौन से टूल्स का यूज करेगा। Administration of tools use, scoring के लिखते हैं। इसके बाद स्टैटिकल टेक्निक्स यूज कि रिसर्चर है वो कौन सी स्टैटिकल टेक्निक का यूज करने वाला है रिसर्च में। इस जो ये प्लान एंड प्रोसीजर है ये रिसर्च जो के जो नेचर है उसके अकॉर्डिंग चेंज भी हो जाता है कि अगर कोई फिलोसफिकल रिसर्च की जा रही है तो उसमें प्लान एंड प्रोसीजर है वो थोड़ा डिफरेंट होगा इससे। इसके बाद देखते हैं चैप्टर फोर। जो नेक्स्ट चैप्टर होता है वो एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन का होता है, जिसमें कि सबसे पहले इंट्रोडक्शन लिखते हैं। इसके बाद कैलकुलेशन ऑफ मीन कि जो भी डेटा कलेक्ट किया है उसमें स्टैटिकल टेक्निक यूज करके जो रिसर्चर कर रहा है उसके बारे में इसमें लिखा जाता है कि इसमें मीन निकाला है, एसडी निकाला है, कैलकुलेशन ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन और टी टेस्ट का यूज किया गया था इसमें, कैलकुलेशन ऑफ टी रेशो, तो इन सब के बारे में लिखा जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट होता है वो होता है discussion of result, chapter five होता है। इसमें सबसे पहले मेन फाइंडिंग्स लिखी जाती है कि जो भी रिसर्च की है उसकी क्या फाइंडिंग्स आई है, उसकी क्या एजुकेशनल इम्प्लीकेशन है, उसके बारे में लिखा जाता है। इसके बाद लिखते हैं कि सजेशंस फॉर फर्दर स्टडी, कि जो भी टॉपिक रिसर्चर ने सेलेक्ट किया है और इसी टॉपिक पर अगर कोई और रिसर्च करना चाहता है तो आगे वो और क्या काम कर सकता है, जो रिसर्चर ने काम किया है उससे आगे क्या काम इस टॉपिक पर किया जा सकता है, तो वो कुछ सजेशंस दे सकता है।
नेक्स्ट समरी लिखी जाती है कि रिसर्चर ने जो भी रिसर्च की है उसको शॉर्ट में लिखा जाता है। इसके बाद बिब्लियोग्राफी और रेफरेंसेस लिखे जाते हैं। रेफरेंसेस लिखने के कुछ स्टाइल्स हैं, उनको ध्यान में रखकर ही रेफरेंस लिखे जाते हैं। इसके बाद अपेंडिक्स बनाया जाता है जिसमें कि रिसर्चर ने जो रो डेटा कलेक्ट किया है वो लगाया जाता है। साथ ही उसने डेटा कलेक्शन के लिए जो टूल यूज किया है, क्वेश्चनियर का यूज किया है या जो कुछ भी टूल का यूज किया है वो लगा दिया जाता है। ये थीसिस लिखने का फॉर्मेट है। आई होप ये आपको समझ आ गया होगा। हम एक क्वेश्चन देखते हैं, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है, शोध का मुख्य ध्येय क्या है, कि रिसर्च का एम क्या होता है। साहित्य की समीक्षा करना, मतलब कि रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर करना, पहले से ज्ञात का सारांश करना, कि जो नॉलेज पहले से है उसी की समरी करना, अकादमिक उपाधि या डिग्री प्राप्त करना, कि रिसर्च केवल डिग्री प्राप्त करने के लिए की जाती है, या फिर नए तथ्यों की खोज करना, कि नए नए फैक्ट फाइंड करना और उनको एनालिसिस करना। तो ए बी सी डी में से इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा, आप ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। ये क्वेश्चन NET के एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगर आप रिसर्च से रिलेटेड और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। यदि वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and for more educational videos मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल है उसे भी प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। Thanks for watching my video.